So guys finally OnePlus 11 series के OnePlus 11 5G smartphone का इंडिया लॉन्च कंफर्म हो चुका है। जी हाँ गाइस, OnePlus की तरफ से 7 फरवरी 2023 को OnePlus Cloud 11 launch event organise किया जाएगा और जिसके अंदर OnePlus 11 5G और Buds Pro 2 launch हो सकते हैं। फोन के बारे में दोस्तों काफी सारी इन्फॉर्मेशन निकलकर सामने आ चुकी है। इसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन की डिजाइन वगैरह भी रिवील हुई है। सो आज के इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में, इसकी डिजाइन के बारे में। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में किस प्राइस पर देखने को मिलेगा। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहें। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि OnePlus की 10 सीरीज ऑलरेडी मार्केट के अंदर अवेलेबल है, जिसके अंदर काफी कमाल के स्मार्टफोन्स काफी बढ़िया प्राइस पर आपको देखने को मिलते हैं। अब इसी सीरीज के upgrades version OnePlus 11 series के अंदर आने वाले हैं, जिसमें से OnePlus 11 5G आपको जल्द ही मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। सो फटाफट से बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में और देखते हैं इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहेगा। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है और इसके रियर साइड में एक सर्कल सिरेमिक कटआउट आपको देखने को मिलता है, जिसके अंदर ट्रिपल रियर कैमरा आपको दिया गया है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको फ्रंट साइड में एक बड़ी डिस्प्ले पंच होल के कटआउट के साथ में देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल दोस्तों OnePlus 10 सीरीज के डिजाइन से अगर यहाँ पर कंपेयर करें तो ज्यादा कुछ चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा और वही सेम टाइप की इन फीलिंग यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.7 इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि एक कर्व डिस्प्ले होगी। साथ ही क्वाड एचडी प्लस रेजोल्यूशन और 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आएगी। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले के अंदर काफी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ ही काफी कमाल का एक्सपीरियंस भी आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि क्वालकॉम की तरफ से लॉन्च किया गया एक नया चिपसेट है। साथ ही काफी कमाल की गेमिंग वगैरह दोस्तों यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पर ऐसा एक्सपेक्टेड है कि आपको ट्वेल्व जीबी तक की रैम देखने को मिलेगी, साथ ही टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की स्टोरेज इंडियन वेरिएंट्स के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। हालांकि दोस्तों जो चाइनीज मार्केट के अंदर वेरिएंट लॉन्च होगा वहां पर आपको फाइव ट्वेल्व जीबी तक की स्टोरेज भी देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल दोस्तों काफी बढ़िया एक्सपीरियंस रहेगा, काफी कमाल के परफॉर्मेंस और स्पीड वगैरह दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया जाएगा, जिसका जो मेन सेंसर रहेगा वो 50 मेगापिक्सल का रहेगा, जो कि OIS के सपोर्ट के साथ में आएगा। इसके अलावा इस 48 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and 32 megapixel का टेलीफोटो शूटर यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और अगर फ्रंट कैमरे के बारे में बात करते हैं तो फ्रंट साइड में सेल्फीज और वीडियो क्लिक करने के लिए आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा पंच होल के कटआउट के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल दोस्तों काफी बढ़िया कैमरा सेटअप यहाँ पर आपको दिया गया है, काफी बड़े नंबर्स हैं, तो काफी कमाल की गई यहाँ पर आप फोटोग्राफी वगैरह कर सकेंगे।
अगर कैमरास के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में, तो 530 mAh की एक बड़ी बैटरी गाइस यहाँ पर आपको मिलेगी, जो कि 100 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी बैकअप दोस्तों स्मार्टफोन का काफी बढ़िया रहने वाला है, साथ ही 100 वाट की फास्ट चार्जिंग है तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकेंगे। अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करें तो फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट यहाँ पर आपको ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगा, साथ ही टाइप सी और एनएफसी का सपोर्ट भी गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर वर्क करेगा, तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में, तो फोन की प्राइसिंग होने वाली है अप्रॉक्स सिक्सटी थाउजेंड के आसपास। इसके साथ ही दोस्तों ये स्मार्टफोन 7 फरवरी 2023 को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। सो इसी थी सारी इन्फॉर्मेशन OnePlus 11 5G smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में। आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे? अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.